Hi friends, welcome to Archhiis world. स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Archhiis world में। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे होंगे, अपने घरों में होंगे और बिल्कुल सेफ होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ Recipe शेयर कर रही हूँ अरबी के पत्तों के पकौड़े। खाने में बहुत ज़्यादा लजीज है, बहुत सिंपल है तरीका बनाने का और खाने में उतने ही ज़्यादा स्वादिष्ट हैं। तो बनाते हैं हम ये डिफरेंट सी और बहुत ही टेस्टी Recipe. फ्रेंड्स, अरबी के पत्ते जो है नॉर्मली Monsoons के मौसम में मिलते हैं और इसके पकौड़े बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। कई तरीके होते हैं इसको बनाने के, तो हम इसको आज कट करके बनाएंगे। तो ये देख सकते हैं आप, ये है अरबी के पत्ते। जी हाँ, इस तरीके का कुछ लुक होता है इन पत्तों का। तो इसको हम लेकर आएंगे मार्केट से और 3 से 4 बार इसको पानी से धोएंगे। एक एक पत्ते को खोल के अच्छी तरीके से धोएंगे और उसके बाद इसको एक प्लेट में रख देंगे, थोड़ा सा पानी तक इसके अंदर से निकल जाए। उसके बाद हम इसे कट कर लेंगे। 4-4 5-5 पत्तों को एक साथ लेके उसको कट कर लेंगे, जैसे कि हम साग वगैरह कट करते हैं बिल्कुल उसी तरीके से। तो ये देख सकते हैं, कट करने के बाद कुछ इस तरीके का इसका लुक आएगा। तो इसे हमें बेसन के अंदर नहीं मिक्स करना, तो बताती हूँ मैं किस चीज़ के साथ इसको मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने चने की दाल ली है आधी कटोरी और एक कटोरी ली है चावल के दाने। इसको मैंने रात भर भिगो के रखा है पानी में। रात भर के बाद कुछ इस तरीके का इसका लुक आया है। तो इसको एक बार मैं और पानी के साथ धो लूँगी और उसके बाद इसको मिक्सी के अंदर हम पीस लेंगे। तो ये देखें, पूरी रात आप इसको रखिए और अगर पूरी रात नहीं रख सकते तो कम से कम 5 से 6 घंटे आपको इसको भिगोना है। तो इसके अंदर जो टेस्ट है ना, वो लहसुन और हरी मिर्च का आता है। तो इसके अंदर हमने देख सकते हैं आप 8 से 10 लहसुन की कलियाँ ली हैं और 15 से 16 हरी मिर्च ली है। इसमें हरी मिर्च थोड़ी सी ज़्यादा पड़ती है क्योंकि ये थोड़ी सी तीखी और स्पाइसी सी बनती है ये। तो ये आप देख सकते हैं चावल, दाल, हरी मिर्च और लहसुन, इसको हम एक साथ पीस लेंगे। इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना, इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ही गाढ़ी रहती है। तो ये आप देख सकते हैं पीसने के बाद कुछ इस तरीके का इसका लुक आया है। ये देखें आप इसकी कंसिस्टेंसी, इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया हमने। और अब हम इसके अंदर मसाले मिक्स करेंगे जो हम इसके अंदर डालने वाले हैं। तो इसके अंदर हम सबसे पहले डालेंगे हल्दी 1 चम्मच, 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक लेंगे टेस्ट के अनुसार और एक छोटा चम्मच लेंगे हम हींग पाउडर। इसमें आप अमचूर मिला सकते हैं 1 चम्मच, या फिर उसकी जगह आप लेमन जूस का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने 2 चम्मच लेमन जूस का यूज़ किया है। अगर लेमन है तो आप लेमन का यूज़ कीजिए।
और अगर नींबू नहीं है आपके पास फिर उस वक्त आप अमचूर का यूज़ कर सकते हैं, अमचूर पाउडर का। बट बेस्ट जो है वो है कि लेमन जूस का आप यूज़ करें, उससे बहुत ही अच्छा सा इसका फ्लेवर और टेस्ट आता है और गले में बिल्कुल भी लगता नहीं है, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। तो इन सभी मसालों को हम मिक्स करेंगे चावल और दाल के पेस्ट के अंदर और एक बहुत ही अच्छा सा इसका बैटर तैयार हो जाएगा लगाने के लिए। तो ये आप देख सकते हैं, इसको स्पून की हेल्प से अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। मैंने सारे मसाले जो हैं वो इसके अंदर ऐड कर दिए हैं और इसको मिक्स कर दूंगी। और इसके बाद मिक्स करने के बाद जो हमने पत्ते कट करके रखे थे उसके साथ हम इसको मिक्स करेंगे। इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना। इसको 10 से 15 मिनट लगते हैं मिलाने में। पत्तों का जो मॉइस्चर होता है ना वो खुद ही इस बेसन को अपने साथ मिक्स कर लेता है और बहुत ही अच्छा सा इसका पेस्ट बनके तैयार हो जाता है पकौड़े बनाने के लिए। तो आप एक बार ज़रूर इस तरीके से ट्राई करें Recipe, और पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। तो ये आप देख सकते हैं मैंने पत्तों के साथ मिक्स कर लिया है और मिक्स करने के बाद कुछ इस तरीके का लुक आया है। फ्रेंड्स, इसके अंदर मैंने एक बूंद भी पानी का यूज़ नहीं किया। तो आप एक बार ज़रूर इस तरीके से बना के देखिए। मिक्स हो गया है। तो चलिए अब इसको हम फ्राई करते हैं फटाफट से। खाने का मन कर रहा है तो जल्दी से मैंने फ्राई पैन रख लिया है गैस के ऊपर और मैंने इसको डालडे में फ्राई करना है। आप रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं, बट डालडे के अंदर इसका टेस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट और बहुत ही करारे से बनते हैं इसके पकौड़े। तो यहाँ पर मैंने डालडे का यूज़ किया है। तो इसको अच्छी तरीके से हम गर्म कर लेंगे। गैस की फ्लेम जो है यहाँ पर फुल रहेगी, लेकिन जब हम पकौड़े बनाएंगे उस वक्त मीडियम से स्लो के बीच में रहेगी ताकि पत्ते जो हैं वो जले नहीं और अच्छी तरीके से कुक हो जाएं। उसके बाद हम छोटी छोटी टिक्कियों के साइज़ के पकौड़े जो हैं वो इसके अंदर डालेंगे और इसको दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। गैस की फ्लेम जो है वो मीडियम से स्लो के बीच में रहेगी। फ्रेंड्स, थोड़ा सा समय लगेगा लेकिन बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होंगे ये पकौड़े। तो ये आप देख सकते हैं एक तरफ से फ्राई हो गया तो मैंने इसको चेंज कर लिया है और दूसरी तरफ से फ्राई हो जाएंगे। उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे। तो इसको आप वैसे भी खा सकते हैं चाय के साथ या फिर आप सॉस के साथ खाइए या पुदीने की चटनी के साथ। वैसे इसके साथ किसी भी चटनी की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर मैंने वो लेमन वाला जो ऐड करना मैं भूल गई थी उसकी क्लिप, तो वो यहाँ पर मैं आपको शो कर रही हूँ कि मैंने लेमन जूस जो है वो इसके अंदर ऐड किया है और इसके एक दो बीज इसके अंदर गिर गए थे तो वो मैंने निकाल दिया है। तो इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसके पकौड़े बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, पकौड़े खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। तो इस Recipe को आप ज़रूर ट्राई करें। और लेमन जूस जो है वो इसके अंदर ऐड करने से इसका बेनिफिट ये है कि ये गले में बिल्कुल भी लगता नहीं है खाते वक्त और बहुत ही ज़्यादा टेस्ट इसका जो है वो इन्हेंस हो जाता है। तो एक एक करके हमने सारे पकौड़े इसी तरीके से फ्राई कर लेने हैं। तो ये आप देख सकते हैं फ्राई होने के बाद इसका कुछ लुक।
तो देरी किस बात की, आप भी आ जाओ, जल्दी से टेस्ट करना है और बताना है कि कैसे बने हैं पकौड़े। और वीडियो आपको थोड़ी भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब के साथ दिया गया बेल आइकॉन का बटन जरूर प्रेस करें ताकि आपको मेरे आगे आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन समय से मिल जाए और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पकौड़ों को टेस्ट करें और बताएं कि कैसे बने हैं। मिलती हूँ मैं नई और प्यारी सी Recipe के साथ, तब तक के लिए wait and watch Archhiis world.